हेलो दोस्तों, मैं विनोद। चलिए आज हम लोग जानते हैं Property Tax Payment ऑनलाइन किस तरह से चेक किया जाता है, यानी कि आप अपने प्रॉपर्टी का जो टैक्स जमा किए हैं उसे किस तरह से ऑनलाइन चेक करेंगे कि आपका Property Tax का डिटेल्स क्या है, कितना रुपया जमा किए हैं, सारी चीज़ का विवरण आपके पास आ जाएगा। आप देख सकेंगे कि आप कब अपना Property Tax जमा किए थे, किस जगह जमा किए थे, आप कौन काउंटर में अगर जमा किए थे तो काउंटर में किसने जमा लिया था, या ऑनलाइन जमा किए तो ऑनलाइन कब जमा किए, कौन सा बैंक का थ्रू जमा किए, ये सारे चीज़ का डिटेल्स आपको इस वीडियो के ज़रिए मिल सकता है। अगर आप पटना क्षेत्र में रहते हैं और आपका प्रॉपर्टी Patna Municipal Corporation के अंतर्गत आता है तो इस वीडियो को दोस्तों एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, जिससे कि आपको पता चल जाएगा किस तरह से घर बैठे ही ऑनलाइन Property Payment Tax का डिटेल्स यानी कि संपत्ति कर का भुगतान का विवरण किस तरह से चेक करेंगे। किस दोस्तों आप गूगल का होम पेज खोल लीजिए। गूगल का होम पेज में सर्च बार में आपको टाइप करना है Patna Property Tax. क्या टाइप करना है देखिए मैं बता रहा हूँ, Patna Property Tax टाइप करके सर्च कीजिए। सर्च करते ही आपके स्क्रीन पर देखिएगा दोस्तों दिखाएगा Patna municipal dot net, Patna municipal corporation. देख सकते हैं मैं जूम कर दिया हूँ, पटना म्युनिसिपल डॉट नेट। आपको इसी साइट पर क्लिक करना है, Patna Municipal Corporation पर। Patna Municipal Corporation पर क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही ये आपको Patna Municipal Corporation का official website Patna municipal corporation, Patna Nagar Nigam, जैसा कि आप दोस्तों देख सकते हैं ये पटना म्युनिसिपल का ऑफिशियल वेबसाइट है, जहां पर पटना से रिलेटेड सारे इंफॉर्मेशंस दिया हुआ है। दोस्तों करना क्या है आपको, आप नीचे की तरफ आइए। आने के बाद आप देखिए लेफ्ट साइड में प्रॉपर्टी सर्विसेज दिया हुआ है। मैं जूम कर देता हूँ आपके लिए। देखिए ये प्रॉपर्टी सर्विसेज दिया है। आप प्रॉपर्टी सर्विसेज के नीचे आइए। नीचे देखिए आपको यहाँ दिया है दोस्तों View Payment Details. देखिए दोस्तों View Payment Details दिखा रहा है। View Payment Details पर क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही दोस्तों देखिएगा कि आपके पास इस तरह का एक फॉर्म आ जाएगा जिसको कि आपको फिलअप करना है। Search property, search property with any parameter. दोस्तों इसके पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अगर आप मेरे चैनल पर पहले बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल वाले बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए। मैं इस तरह का वीडियो आप लोगों के पास लेकर आते रहता हूं। तो चलिए अब करना क्या है, अब आपको सर्किल नेम चूज़ करना है।
सर्किल नेम क्या है दोस्तों? पटना सिटी में बहुत सारे सर्किल है, जैसे कि आप लोग जानते हैं। इसमें जिस सर्किल में आप रहते हैं इस सर्किल को चूज़ कर लीजिए। एग्जाम्पल का तौर से मैं एक सर्किल चूज़ कर लेता हूँ, न्यू कैपिटल सर्किल। उसके बाद वार्ड नंबर, आप अपना वार्ड नंबर यहाँ से चूज़ कर लीजिए। जो वार्ड में आप रहते हैं वो वार्ड अपना चूज़ कर लीजिएगा। उसके बाद प्रॉपर्टी नंबर आपको यहाँ डालना है, ओल्ड प्रॉपर्टी नंबर। ये प्रॉपर्टी नंबर आपको कहाँ से मिलेगा दोस्तों? ये प्रॉपर्टी नंबर आपको पता ही है कि आपका टैक्स का जो बिल होगा प्रीवियस ईयर का, पिछले साल का, उसमें देखिएगा प्रॉपर्टी नंबर दिया रहता है। न्यू होल्डिंग नंबर भी उसी में आपको मिलेगा। एंड ओनर नेम आपको पता ही है जिनका है प्रॉपर्टी, जिनका पेमेंट सर्च करना चाहता है। और एस ए एस नंबर भी दोस्तों आपको आपका बिल में मिल जाएगा, Property Tax का प्रीवियस बिल में मिल जाएगा दोस्तों। उसके बाद आपको सर्च में क्लिक करना है। सर्च में क्लिक करते हैं दोस्तों, देखिएगा आपके पास उस प्रॉपर्टी का डिटेल्स आएगा। अगर दोस्तों आपके पास old PID number, new holding number, SAS number नहीं है तो क्या आप चेक नहीं कर सकते हैं कि आपने कितना रुपया जमा किया है? यस, ऑफ कोर्स कर सकते हैं, जमा कर सकते हैं, क्योंकि ऊपर में दिया ही हुआ है। देखिए दोस्तों, search property with any parameters, कोई भी पैरामीटर्स डाल के आप प्रॉपर्टी को सर्च कर सकते हैं। तो उन क्षेत्र में दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, property number, old PID number, new holding number, owner name आप डाल दीजिएगा काइंडली, तो आपको जल्दी मिल जाएगा। और एस एस नंबर नहीं है तो छोड़ दीजिए। उसके बाद आपको सर्च में क्लिक करना है। सर्च में क्लिक करते हैं दोस्तों, देखिएगा आपके पास सारे डिटेल्स आ जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं सर्च प्रॉपर्टी में आपका search property number, new circle name, ward number, S S number, owner name, ये सारे चीज़ आपको यहाँ शो कर रहा है। उसके साथ नीचे देखिएगा प्रॉपर्टी लिस्ट, प्रॉपर्टी लिस्ट दिखा रहा है। मतलब कि मैंने आ, क्या किया है कि क्राइटेरिया को ब्लैंक छोड़ दिया था, holding number, owner name, S S number, इसलिए इतने सारे दिखा रहा है। One thousand eight hundred eighty seven records found दिखा रहा है। इसमें से आपको हमें खोज लेना पड़ेगा कि ये मेरा कौन सा है। तो देखिए एस ए एल क्या क्या मिलेगा आपको नीचे दोस्तों, एस ए एल नंबर मिलेगा, circle, ward number, property number, S A S number, old P I D number, new holding number, उसके बाद holding number, owner name, address, last assessment, ये सारे चीज़ का रिकॉर्ड आपको यहाँ से मिल जाएगा। सारे चीज़ का डिटेल्स आपको इस जगह से मिलेगा। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, सारे चीज़ का यहाँ पर आपको यहाँ मिलेगा डिटेल्स। फिर दोस्तों आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों आपको यहाँ से उस प्रॉपर्टी को चूज़ कर लेना है किसका। उसके बाद देखिए यहाँ व्यू भी दिखाएगा, लास्ट असेसमेंट ईयर, उसके लास्ट में देखिए व्यू दिखा रहा है। जो प्रॉपर्टी आपका है दोस्तों, जो प्रॉपर्टी आपका है उस पर आप नाम देख लीजिए, मिला लीजिए, उस पर व्यू पर क्लिक करना है।
व्यू पर क्लिक करते ही दोस्तों आपको उस प्रॉपर्टी का सारे details, owner name, address, S A S number, old P I D number, सारी चीज़ का डिटेल्स आप देख सकते हैं। उसके बाद नीचे देखिए view property details and view payment details. आप यहाँ से व्यू डिमांड डिटेल्स भी देख सकते हैं, View Property Details भी देख सकते हैं। साथ ही साथ आप यहाँ आप देख सकते हैं कि कितना रुपया यहाँ जमा किया गया। देखिए पेमेंट मोड आपको दिया गया है, कितना रुपया जमा किए हैं, ये सारे चीज़ आपको यहाँ दिखा रहा है। इस पर व्यू पर क्लिक व्यू पर क्लिक करते हैं दोस्तों देखिएगा आपके पास एक पीडीएफ फॉर्म आ जाएगा जिसमें आपको दिखा देगा कि कितना रुपया जमा किए हैं, कब जमा किए हैं, सारे चीज़ का इंफॉर्मेशन, पेमेंट का डिटेल्स आपके पास आपके स्क्रीन पर आ जाएगा। तो दोस्तों देखिए आज आप किस तरह से आप अपने प्रॉपर्टी का पेमेंट डिटेल्स यानी कि कितना रुपया पेमेंट किए हैं, टैक्स पेमेंट किए हैं, कहाँ पेमेंट किए हैं, सारे चीज़ का इंफॉर्मेशन ऑनलाइन किए कि ऑफलाइन किए, ये सारे रिकॉर्ड आपको लास्ट में आपको पीडीएफ जब खुलता है तो वहाँ पर दिखाता है, यह सारे चीज़ शो करेगा। आप भी एक बार अपने प्रॉपर्टी डिटेल्स का इस तरह से चेक कर लीजिए कि आपने लास्ट पेमेंट कब किया था, कहाँ किया था, आ, सारे चीज़ दिखाएगा। आप चेक कर लीजिए कि सब ठीक ठाक दिखा रहा है कि नहीं। दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you for watching this video.